हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel DOP exam पर, यानी department of post exam पर। आज के इस वीडियो में हम पिछले साल हुए GDS to postman exam का सेकंड पेपर सॉल्व करेंगे। इस वीडियो से आपको पता लगेगा पेपर में स्पेलिंग व letter writing किस लेवल के आते हैं। इसका फर्स्ट पेपर मैंने पहले ही वीडियो में सॉल्व करा दिया है। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर देखें। वो लोग तो ज़रूर देखें जो पहली बार पेपर दे रहे हैं, इससे आपको पेपर के लेवल का पता चलेगा। उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और दोस्तों, आपका postman का एग्ज़ाम 14 नवंबर को है। अब आपको सीरियस होकर एग्ज़ाम की तैयारी में लग जाना चाहिए। अब आपको postmanexam तक इस चैनल पर एक एग्ज़ाम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के वीडियो मिलेंगे जो आपको एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। हर वीडियो से 2 से 3 क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो चलो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसके पास में दिए गए रेड बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जो भी नया वीडियो है उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। इस वीडियो में 1 से 15 तक स्पेलिंग हमें हिंदी में अर्थ बताना है। और दोस्तों, सभी स्पेलिंगों के अर्थ हमें आने चाहिए ताकि दोबारा क्वेश्चन कोई रिपीट होता है तो हमारा गलत नहीं हो, क्योंकि दोस्तों इस पेपर में हमें पासिंग मार्क लाने बहुत ही ज़रूरी है, चाहे हमारे फर्स्ट पेपर में कितने भी हो। यदि इस पेपर में हमारे पासिंग मार्क नहीं आए तो फर्स्ट पेपर का कोई भी मतलब नहीं रहेगा। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं। हमारी फर्स्ट स्पेलिंग है पॉजिटिव। पॉजिटिव मतलब दोस्तों कमी। हमारा 2 नंबर है एफिलिएट, एफिलिएट मीन्स संबंध। 3 नंबर है डिसेट, डिसेट मतलब मिष्ठानन। हमारा 4 नंबर है प्रोविजनल, प्रोविजनल मतलब अस्थायी। 5 नंबर है ऑथेंटिक, ऑथेंटिक मीन्स असली। 6 नंबर है इंटरफेयर, इंटरफेयर मतलब होता है दखल देना। 7 नंबर है क्रूड, तो क्रूड मतलब होता है अपरिष्कृत। 8 नंबर है होस्टाइल, होस्टाइल मतलब होता है प्रतिरोधी। 9 नंबर है वेल, वेल मतलब होता है आवरण। 10 नंबर है पेसुलियर, पेसुलियर मतलब अजीब। 11 नंबर है सैनिटाइज, सैनिटाइज मतलब स्वच्छ। 12 नंबर है अबंडेंट, अबंडेंट मतलब बहुत सारा। 13 नंबर है मोटिव, मोटिव मतलब होता है उद्देश्य। 14 नंबर है डेनी, डेनी मतलब होता है दोस्तों इनकार करना। और 15 नंबर है एडोर्न, एडोर्न मतलब होता है सजाना। दोस्तों अब जो है 16 से 30 नंबर तक हमें हिंदी में दे रखा है, हमें इनका इंग्लिश में अर्थ बताना है। तो दोस्तों विरोधी का इंग्लिश में क्या होगा? ओपोनेंट। ये दोस्तों सभी 1 नंबर के क्वेश्चन है। 17 नंबर है संकेत, संकेत का मतलब होता है इंग्लिश में हिंट। 18 नंबर यथेष्ट, यथेष्ट मतलब एनफ। 19 नंबर है पूर्वज, पूर्वज मतलब फोर फादर। 20 नंबर है फर्जी, फर्जी मतलब दोस्तों इसका मतलब है फिक्टिशियस। 21 नंबर स्वतंत्रता, स्वतंत्रता मतलब लिबर्टी।
बाईस नंबर है टालना, टालना मतलब पोस्टपोन करना। तेईस नंबर सम्मान करना, सम्मान करना मतलब रेस्पेक्ट। तटस्थ का इंग्लिश में क्या होता है? इंडिफरेंट। पच्चीस नंबर निंदा करना, इसका क्या होगा? सेंसर। छब्बीस नंबर है ओझल, ओझल का मतलब इंग्लिश में हिडन, गायब होना। सत्ताईस नंबर है याचना करना, तो दोस्तों याचना करना मतलब क्या है? सोलिशिएट। अट्ठाईस नंबर है प्रचुर, तो दोस्तों इसका मतलब होगा एम्पल। उनतीस नंबर है पारदर्शक, इसका क्या होगा इंग्लिश में? ट्रांसपेरेंट। तीस नंबर है दरिद्र, इसका दोस्तों क्या होगा? इंडिजेंट। दोस्तों जो अब हमारा इकतीसवां और बत्तीसवां क्वेश्चन है, इकतीसवां क्वेश्चन दोस्तों जो हमारा क्या है? letter writing है, और बत्तीस नंबर दोस्तों जो क्वेश्चन है वो हमारा ऐसे का है, निबंध का है। दोस्तों letter writing और एससी के बारे में मैंने पहले ही एक बहुत अच्छा वीडियो बना दिया है, उसका जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। उसमें आपको पता चल जाएगा कैसे लेटर लिखा जाता है, निबंध कैसे लिखा जाता है, हमारा एड्रेस किस तरफ आता है, उसमें अच्छे से दे रखा है ताकि आपको उसमें कोई भी गलती नहीं हो। तो चलो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में।